Episode 191। घमंडी। उसकी ये बात सुन रोहिणी जल्दी से उसके पास बैठती हुई बोली, चुप करिए नकुल, ये क्या बकवास लगा रखी है, ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं?
नहीं बड़ी माँ, हम रोज तिल तिल कर मर ही तो रहे हैं, डेढ़ हमें मार देते तो हमें ये सब सहना नहीं पड़ता, हमें हर कोई यूं बेइज्जत तो नहीं करता और हमारे पैदा होने से जो आप सबके बिगड़े हुए रिश्ते भी ठीक होते, हम ही बुरे हैं। ना तो हम मॉम की ख्वाहिशों पर खरे उतरे और ना ही हम कभी डेड और अपने बहन भाइयों को खुश रख पाए। बड़ी मॉम लगता है हमारा ना खून ही ऐसा है जिसमें ये सब काम करने की हिम्मत ही नहीं। वो रोहिणी के दोनों हाथ पकड़ते हुए, क्योंकि आप दर्श भाई को ही देख लो, वह वो सबका ध्यान रख लेते हैं, इतना बड़ा राजपूत एम्पायर संभाल लेते हैं, यहाँ तक कि उनके किसी एम्प्लॉय की लाइफ में क्या चल रहा है ये तक उन्हें पता होता है, और हम आज तक हमारी मॉम के दिल में क्या चल रहा है यही पता नहीं लगा पाए हैं। वो हमें आप सबसे क्यों दूर रखना चाहती हैं, हम कभी ये भी पता नहीं लगा पाए हैं। रोहिणी उसे ऐसे रोता देख उसे गले लगाते हुए, नकुल बेटा ये आज आप ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं, आप भी इस घर के बेटे हैं और कुछ भी हो आपके डेड आपसे भी उतना ही प्यार करते हैं जितना यश से करते हैं, और आप चिंता मत करिए। वो उसकी पीठ सहलाते हुए हम यश को समझाएंगे कि वो आपके साथ दोबारा ऐसा कुछ भी ना करे, ठीक है। पर नकुल ने उनकी किसी बात का जवाब नहीं दिया। रोहिणी ने उसे खुद से दूर कर देखा तो नकुल नशे की वजह से बेहोश हो गया था, जिसे देख रोहिणी डर गई। वो दर्श और पंकज की तरफ बारी बारी से देखती है। दर्श उनके पास आकर नकुल को चेक करता है और रोहिणी से कहता है, चिंता मत करिए छोटी माँ, ये नशे की वजह से बेहोश हो गए। विक्की सुनो, इन्हें अभी के लिए यश के रूम में ले जाओ और हाँ इनके लिए एक रूम तैयार करवा दो, आज से यही रहेंगे। ये बोल दर्श बिना किसी से कुछ कहे वहां से अपने रूम में चला गया और विक्की जल्दी से नकुल के पास आया और एक सर्वेंट के साथ नकुल को यश के रूम में ले गया। रोहिणी जी रोते बोली, ये क्या हालत बना रखी है इन्होंने अपनी और वो वेदिका, अरे कैसी माँ है, उन्हें जरा भी चिंता नहीं है अपने बच्चे की जबान, बच्चा है परेशानी में कहीं कुछ कर ले खुद को तो क्या रह जाएगा उनके हाथ में, पर नहीं पता नहीं कहाँ चली गई इन्हें ऐसे नशे में छोड़कर। पंकज जी रोहिणी की बात सुन उनके पास बैठते हुए, रोहिणी आप क्यों परेशान हो रही हैं, ये जरूर इन दोनों माँ बेटे का कोई नया ड्रामा है, आप जानती नहीं है क्या इन्हें और वेदिका इन्हें कभी ऐसे यहाँ छोड़कर नहीं जाती, अगर उसका कोई मकसद नहीं होता तो देखना जरूर इसमें उनकी कोई चाल होगी है, देखना वो फिर कुछ बुरा सोच रही होगी हमारे परिवार के बारे में, क्योंकि वो कभी भी हमें एक साथ हंसी खुशी देख नहीं सकती। भाई साहब ठीक कह रहे हैं बहन जी, जो होगा उसे हम सब बाद में मिलकर संभाल लेंगे, अभी के लिए आप शांत हो जाइए और ये लीजिए चाय पी लीजिए, वैसे भी सुबह की चाय का वक्त का वक्त हो गया है। तारा बेटा चलो, ये दो सबको उठाकर। माहेश्वरी जी वहां का माहौल ठीक करने के लिए जल्दी से सबके लिए चाय परोसती हुई बोली।
रोहिणी, माहेश्वरी जी से हमें माफ़ कर दीजिए, आप आपको ये सब देखना। माहेश्वरी उनके दोनों हाथों को पकड़ते हुए कैसे बातें कर रही हैं, आप क्या ये हमारा परिवार नहीं है, हमारी बेटी के अलावा हमारा कोई और नहीं है, इस हिसाब से अब यही हमारा परिवार है और परिवार में ये सब होना बहुत आम बात है। तारा बेटा ये लो सबको चाय दो, वो तारा को चाय देती हुई बोली। और तारा वहां पर खड़े अपने पापा और पंकज जी चाय देती हैं, तब तक माहेश्वरी जी रोहिणी जी को अपने दोनों हाथों से चाय पकड़ाती है और फिर उन्हें वापस से दिलाशा देते हुए कहती हैं, बहन जी हम सब हैं ना, सब संभाल लेंगे, वैसे हमें ऐसे बोलने का हक तो नहीं है और नकुल ने हमारे साथ गलत करने में कोई कसर भी नहीं छोड़ी थी, पर आज हमें उनकी बातों में सच्चाई नजर। हम हम सही कहा आंटी ने। यश उधर से आते हुए और वही रोहिणी के पास बैठते हुए बोला। सब लोग उसे यूं अचानक नकुल की साइड लेता देख चौंक गए। रोहिणी जी उसके गाल पर हाथ रखते हुए, बेटा आप। हाँ माँ, ये हम कह रहे हैं क्योंकि हमें आज वो अंदर से टूटे हुए लगे, नहीं तो उनके जैसा घमंडी इंसान कभी किसी के सामने ऐसे नहीं झुकेगा। और जहाँ तक हम भाई को जानते हैं, भाई ने उन्हें यही रुकने दिया, इसका मतलब भाई भी वही सोच रहे हैं जो हमने अभी कहा। हमें तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, आप सब क्या सोच रहे हैं, हम तो बस इतना चाहते हैं कि इस घर में सब खुश और सुखी रहे, कोई कलेश ना हो बस। माँ आप यह ये चाय पीजिए और सब हम पर और भाई पर छोड़ दीजिए, भाई सब संभाल लेंगे। और भाभी लाइए हमें चाय दीजिए, हमें तो बहुत भूख लग रही है। यश अपने पेट पर हाथ फेरते हुए विक्की को देखकर उसे आंखों से इशारा करते हुए बोला, विक्की जाओ हमारे लिए कुछ खाने को लेकर आओ, हमने आपकी शादी की वजह से कुछ नहीं खाया है, जाओ हमारे लिए खाना लेकर आओ। विक्की उसकी बात पर, मैं क्यों जाऊँ, मैं तुम्हारा जीजा हूँ और तुम मेरे शाले जाकर अपने आप ले लो समझे, और हाँ मेरे लिए भी ले आना, मैंने भी तो कुछ नहीं खाया है। यस विक्की के मुंह से ये सब सुनकर बोला, ये क्या हो गया है तुम्हें, क्या रति ने आपको काट लिया, उनके जैसी बातें क्यों कर रहे हैं आप? जब यश ने ये कहा कि क्या रति ने तुम्हें काट लिया है जो ऐसी बातें कर रहे, ये सुनकर विक्की झेप गया और जल्दी से वहां ये बोलकर चला गया कि मैं अभी आता हूँ। विक्की के ऐसे शर्मा कर बाहर जाते ही रोहिणी जी यश को धीरे से चटा मारती हुई बोली, बिल्कुल ही बाबले हैं आप, कुछ भी बोलते हैं, चलिए जाइए अपने रूम में, हम चाय आपको वही भिजवा देंगे। यश उनकी बात सुन मुंह बनाते हुए अपने रूम में जाने लगता है तो रोहिणी जी फिर से उससे बोली, यश नकुल आपके रूम है, ध्यान रखना उनका, ठीक है, कोई शैतानी नहीं। ठीक है माँ, ये बोल यश अपने रूम में चला गया। उसके जाते ही रोहिणी जी हंसते हुए, पागल है बिल्कुल। तारा बेटा आप यश की चाय उनके रूम में भिजवा दीजिए और हाँ दर्श के लिए भी चाय ले जाइए, पता नहीं आज उनका मूड कैसा होगा और वो आगे क्या करेंगे, उनके दिल की बात जानना इतना आसान भी नहीं है। आज तारा बिल्कुल चुपचाप खड़ी थी और जो अभी रोहिणी ने बोला कि दर्श के दिल की बात जानना इतना आसान नहीं है, ये बात तारा से बेहतर और कोई नहीं जानता था और शायद वो इसलिए शांत खड़ी थी क्योंकि दर्श चुपचाप बिना कुछ कहे वहां से चला गया था। तारा ने पहले रयस की चाय उसके रूम में भिजवाई और खुद दर्श के लिए चाय लेकर अपने रूम में चली गई।
तारा आज फिर से रूम में आने से डर रही थी, पर उसे जाना तो था ही, इसलिए वो हिम्मत कर रूम में चली गई। तारा जब रूम में आए तो उसने देखा दर्श बेड पर लेटा हुआ था। उसने अपने दोनों पैरों को एक दूसरे से क्रॉस कर रखे थे और अपनी आंखें बंद कर रखी थी। एपिसोड 192 रोमांटिक दिन। तारा पहले तो दरवाजे के अंदर आने में डर रही थी, वो बहुत हिम्मत कर अंदर आई और धीरे से बोली, आपकी च चाय। दर्श तारा को ऐसे बोलता सुन अपनी आंखें खोलकर उसे देखते हुए बोला, ये क्या हो गया है आपको, और जल्दी से उठकर बैठ गया। तारा हंसने की कोशिश करते हुए कहा, कुछ नहीं माँ, मुझे क्या होगा माँ, मैं या ये आपके लिए च चाय लाई थी, ये लीजिए। दर्श तारा को ऐसे देख अजीब तरह से करता देख समझ नहीं पाया कि वो ऐसे बातें क्यों कर रही है। वो उसके हाथ से चाय लेकर टेबल पर रख देता है और तारा का हाथ पकड़ उसे अपने पास बिठा लेता है और उससे कहता है, तबीयत ठीक नहीं क्या आपकी, और उसके माथे और गर्दन को बारी बारी से छू कर देखता है, फीवर तो नहीं है आपको। दर्श को ऐसे करता देख तारा समझ गई कि वो गुस्सा नहीं है, इसलिए तारा अंदर से खुश होते हुए, मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक है, बस आपकी नीयत ठीक नहीं है। तारा शर्माते हुए, छोड़िए मुझे, और उसके हाथ को खुद के ऊपर से हटाने की कोशिश करती है।
दर्श उसकी बात का मतलब ना समझते हुए, अब हमने क्या कर दिया जो आप ऐसे हमारी नीयत पर सवाल कर रही हैं? ये किया है आपने? तारा अपने सीने पर रखे उसके हाथ की तरफ इशारा करते हुए बोली, जो अभी भी ऐसा ही रखा था। तारा के उसे हटाने के बाद भी अपने हाथ को देख दर्श बोला, हम तो इसमें कौन सी कोई गलत बात हो गई, और वैसे भी हम आपके पति हैं और हमने आपकी बॉडी का हर एक पार्ट देखा हुआ है। वो मदहोशी से तारा के कान पर अपने मुलायम होठों को रखकर चूमते हुए बोला।
तारा थोड़ा सा नाटक करते हुए, उमम दूर रहिए मुझसे, आप भूल गए क्या हमारी लड़ाई हो रखी है और मैं आपसे नाराज हूँ। हम तो हमने कब मना किया है, ये सब करने के बाद हम फिर से लड़ाई शुरू कर देंगे, पर अभी तो ये वो। दर्श उसके होठों पर किस करने लगा। दर्श की ऐसी हरकत पर तारा के कान शर्म से लाल हो गए, पर उसने आज दर्श को बिल्कुल भी रोका नहीं, क्योंकि वो अच्छे से जानती थी कि आज के नकुल के उस बवाल से वो परेशान है और कल फिर कोई बात बिगड़ती है तो उसे ही वो सब ठीक भी करनी होगी, इस इसलिए वो उसे कैसे भी करके कंफर्ट करना चाहती थी। उधर विक्की के रूम में विक्की जब अंदर आया तब रति अभी भी सो रही थी। विक्की उसे इतने सुकून से सोता देख उसकी तरफ चला गया और उसे ठीक से चादर उठा उसके चेहरे की तरफ देखते हुए बोला, तो आज आपकी जिद पूरी हो ही गई, आप बन ही गई मेरी पत्नी। ये बोल वो हल्का सा मुस्करा दिया और उसके सिर पर प्यार से हाथ फेर वहां से उठकर सीधा बाथरूम में चला गया। दूसरी तरफ यश को नींद आ रही थी, पर उसके बेड पर तो नकुल अपनी टांगे फैलाकर सो रहा था। यश उसे देखकर, ये तमीज से नहीं सो सकते हैं, कैसे बच्चों की तरह पूरे बेड पर पसरे कर सो रहे हैं, हमारे लिए तो जगह ही नहीं छोड़ी, हम पहले ही थके हुए थे, फिर उस पागल लड़की के साथ भी तो पहलवानी करनी पड़ी। यश अपने कंधे को दबाए हुए बोला।
फ्लैशबैक। यस ने मेघा को जबरदस्ती गाड़ी में बिठा दिया और गाड़ी का दरवाजा बंद कर जल्दी से ड्राइवर की सीट कर आ गया, पर मेघा ऐसे कहाँ रुकने वाली थी। वो गाड़ी से उतरने की कोशिश करती हैं, पर यस ने अपनी तरफ से गाड़ी को पूरी तरह से लॉक कर दिया। मेघा दरवाजे को खोलने की कोशिश करते हुए, देखिए ये आप बिल्कुल भी ठीक नहीं कर रहे हैं, हम इसकी शिकायत दर्श सर से कर सकते हैं।
हाँ तो कर देना, हमें बचाने के लिए हमारी प्यारी भाभी है ना। मेघा उसे घूर कर देखती है और उसकी साइड जाकर दरवाज़ा खोलने की कोशिश करते हुए कहती, आज आपकी नासमझी की वजह से हमें इतनी एम्बारासिंग हुई, पता भी है आपको उमम, रति मैम और तारा मैम क्या सोचेगी हमारे बारे में, हम कैसी लड़की है जो अपने बॉस के साथ। मेघा कहते कहते रुक गई और यश को उंगली दिखाते हुए बोली, सब आपकी गलती। व्हाट, आपको हमारी वजह से एम्बैरेसिंग होती है, पता भी है ना हम कौन हैं? यश राजपूत। अरे हमारे साथ तो पूरे एमपी की लड़कियां बदनाम होने को तैयार हैं और आप एम्बैरेस होती हैं, और वैसे भी हमने ऐसा क्या। वो इतना ही बोल पाया था कि मेघा ने उसे अपनी गर्दन से दुपट्टा हटाकर दिखाते हुए बोली, ये किया आपने। यस मेघा की गर्दन की तरफ देखता है तो उसे मेघा की गर्दन पर एक हल्के लाल रंग का निशान दिखाई देता है। उसे मेघा को उसकी गर्दन पर किस करना याद आ जाता है, जिसकी वजह यस के दिल की धड़कनें वापस से तेज हो जाती और उसे अपनी बॉडी में एक अजीब सी गर्माहट महसूस होती, जिसे रोकने के लिए वो जल्दी से अपनी नज़रें मेघा की गर्दन से हटाकर दूसरी तरफ कर लेता है। तभी मेघा फिर से उसको वापस से डांटती हुई बोली, और आप ये बोल रहे हैं क्या किया हमने? अरे हमें तो ये सब पता ही नहीं था और हम यूं ही सबके सामने पूरे घर में घूम रहे थे, पता नहीं किस किस ने देखा होगा और क्या सोच रहे होंगे हमारे बारे में, और आप बता नहीं सकते थे कि आपकी वो हरकत हमारी गर्दन पर निशान छोड़ गई है। हमें कितना अजीब और शर्मिंदगी हुई जब तारा मैडम ने हमारा झूठ एक सेकंड में पकड़ लिया। अरे आप सोच भी नहीं सकते हमें कितना अजीब लगा जब उन्होंने भी अपनी गर्दन का बिल्कुल ऐसा ही निशान दिखाकर हमारा मजाक उड़ाया कि उन्हें भी किसी कीड़े ने काट लिया है। मेघा अपनी आंखें बंद कर अपने पैर पटकती हुई बोली। यस घबराते हुए, क क्या कहा आपने? यह ये भाभी ने देख लिया। अ, आप इसे ठीक से छिपा नहीं सकती थी, एक काम ठीक से नहीं होता आपसे। ह हम क्या करेंगे, भाभी तो हमारा बहुत मजाक बनाएंगी। अच्छा आपको अपने मजाक की पड़ी हुई है और हमारे बारे में सब क्या सोचेंगे उसका क्या? हम त, तो हमें कैसे पता होता क कि आपकी गर्दन पर यह ये सब, और वैसे भी आपने मौका ही कहाँ दिया, वहां से भाग गई। हम तो पूरे घर में आपको ढूंढते रहे, आप हमें मिली ही नहीं। अगर आप हमें सबसे पहले मिल गई होती तो हाँ हम बता देते आपको। हे भगवान, आप इतने ढक्कन कैसे हो सकते हैं? मेघा अपने दांत पीसते हुए बोली। मेघा तमीज से बात करो, हम आपके बॉस हैं और गलती आपकी है। ज जो हो गया उसे बदला तो नहीं जा सकता था, पर आपको तो हमारी बात सुननी चाहिए थी, पर नहीं, आपको तो भागने की जल्दी थी, हमारी कोई बात सुने बगैर ही भाग गई। अच्छा अब इसमें भी हमारी गलती और आप ना बॉस नहीं बेवकूफ़ हैं, दुनिया के सबसे बड़े बेवकूफ़। मेघा को खुद से यूं बेवकूफ़ कहता सुन यस को गुस्सा आ गया। वो बिल्कुल उसके चेहरे के पास आ गया और अपने एक हाथ से उसकी कलाई को मरोड़ते हुए बोला, एक बार और कहना बेवकूफ़।
उसे इस तरह से वापस अपने करीब आता देख मेघा चुप हो गई। उसे चुप देख यस उसके पूरे चेहरे को देखते हुए बोला, हम अपनी गलती मानते हैं, हमने जो किया गलत किया, उसके लिए आपसे माफ़ी भी मांग चुके हैं, फिर भी आप ऐसे रिएक्ट कर रही हैं जैसे पता नहीं कौन सा पहाड़ टूट गया। मेघा उसे धक्का दे दूर करती हुई, आप जैसे अमीर आदमी के लिए ये बड़ी बात नहीं होगी, पर हमारे लिए ये बहुत बड़ी बात है। मेघा कसमसाती हुई यस से खुद को दूर करती है, पर यस तो टस से मस भी नहीं हुआ, इसलिए मेघा रोते हुए उसे घूर कर देखती और फिर कहती है, छोड़िए हमें, अगर हमारे पापा बीमार नहीं होते और हमें उनके इलाज के लिए पैसों की ज़रूरत नहीं होती तो हम ये जॉब अभी छोड़ देते। एपिसोड 193 ने यस ने उसे छोड़ दिया और वापस अपनी सीट पर बैठ गया और मेघा से बोला, अपनी सीट बेल्ट लगा लो। पर मेघा ने उसकी एक भी नहीं सुनी। यस वापस उसकी तरफ झुकते हुए उसकी सीट बेल्ट लगाता है और धीरे से गाड़ी को आगे बढ़ा देता है। थोड़ी देर बाद वो दोनों मेघा के घर के सामने थे। यस ने अपनी तरफ से दरवाजे का लॉक खोल दिया और मेघा से बोला, जाइए, आपका घर आ गया है और हाँ, आज आपकी छुट्टी है तो जाकर आराम करिए। मेघा उसकी बात सुन चुपचाप उतरकर गाड़ी से चली गई। पर मेघा को जाते देख यस के दिल में अजीब सा कुछ महसूस हो रहा था। उसका दिल कर रहा था कि वो मेघा को रोक ले और हमेशा उसे अपने पास ही रखे। वो मेघा को वही गाड़ी में बैठा देखता रहा। जब मेघा उसे दिखाई देना बंद हो गई तो अचानक से उसने अपनी सीट बेल्ट खोली, गाड़ी से बाहर आ गया और जल्दी से मेघा के पीछे लंबे लंबे कदमों से सीढ़ियों पर चला गया। थोड़ी दूर पर मेघा उसे अपने दुपट्टे को ठीक कर चलते हुए देखी। मेघा को देख यस भागकर उसके पास गया और बिना कुछ भी कहे मेघा को दीवार से लगाकर उसके होठों पर किस करने लगा। यस के ऐसे उसे अचानक किस करने की वजह से मेघा की आंखें खुली की खुली रह गई। वो कुछ रिएक्ट ही नहीं कर पाए, पर यस के इतनी फोर्सफुली किस करने की वजह से मेघा की बॉडी एकदम कमजोर हो गई, जिसकी वजह से जो बैग उसके कंधे पर लटका था वो नीचे गिर गया। बैग के नीचे गिरने की वजह से यस रुक गया और धीरे से अपने होठों को उसके होठों से अलग कर लिया। मेघा अभी भी ऐसे ही खड़ी थी। यस उसके माथे से अपना माथा लगाया और उसके चेहरे को अपने दोनों हाथों से पकड़कर बोला, ये बात आप दोबारा अपने मुंह से मत निकलना कि आप ये जॉब छोड़ सकती हैं या आप अब हमें छोड़ सकती हैं। अब आप हमसे अपना पीछा नहीं छुड़ा सकती और आपके होठों पर ये इस बात की मुहर है कि आज से आप सिर्फ और सिर्फ यस राजपूत की है, समझी आप? ये बोल वो उससे दूर हट गया और बोला।
अब जाइए, हम आपका कल इंतजार करेंगे ऑफिस में, बाय। और फिर से उसके गाल पर प्यार से एक किस कर मुस्कुराता हुआ वहां से चला गया। अल्पविराम अल्पविराम डॉट डॉट। मेघा अभी भी शौक में थी और ऐसे ही खड़ी थी और उसके कानों में वही सब सुनाई दे रहा था जो यस उसे अभी कह कर गया। वो अपने होश में आकर धीरे कदमों से अपने घर की तरफ जाते हुए खुद से बड़बड़ाती हुई और अपने होठों को छूते हुए बोली, यह ये क्या किया इन्होंने, हम कहीं सपना तो नहीं देख रहे। वो अपने दोनों गालों को पीटते हुए खुद से बोली, और यह ये जो अभी सब बोलकर गए उसका क्या मतलब है? तभी किसका क्या मतलब है? वही तो, इस किसका क्या मतलब है? मेघा अभी भी ऐसे ही खोई हुई बोली। पर तभी उसकी दोस्त रानी जो उसके रात में ना होने पर उसके पापा की देखभाल करने उसके घर पर आ जाती थी।
रानी एक अनाथ लड़की थी और एक हॉस्पिटल में बड़े बूढ़ों की देखभाल करने का काम करती थी। मेघा ने भी पहले कुछ महीने वहां काम किया था और तभी से वो बहुत अच्छी दोस्त बन गई थी। रानी उसके दोनों कंधों से पकड़कर उसे हिलाते हुए बोली, मेघा मेघा कहाँ खोई हो? मेघा होश में आकर, हम अम्मम क्या हुआ? अरे हम भी तो वहीं पूछ रहे हैं क्या हुआ, और ये किसके बारे में आप क्या कह रही थी? विस्मयादिबोधक चिन्ह। किसका, कैसी किसका, क्या कह रही हैं आप? हम कुछ समझ नहीं आ रहा है और आप अभी तक अपने काम पर नहीं गई, देखो टाइम हो गया है और अब तो हम भी आ गिर हैं पापा के पास। मेघा उसके सवाल से बचने के लिए बात बदलते हुए बोली।
हम सब समझते हैं आप बताना नहीं चाहती वो अलग बात है, पर हम शाम को आकर इस किस के बारे में पूछेंगे और हम चलते हैं, बाय। और हाँ, हमने नाश्ता बना दिया है और अंकल को भी खिला दिया है, दवाई भी दे दी है, तो तुम नाश्ता कर अच्छे से आराम करना और उस किस के बारे में कोई अच्छी सी एक्सप्लेनेशन सोच कर रखना, ठीक है। ये बोल रानी वहां से चली गई। उसके जाने के बाद मेघा अपने सीने पर हाथ रख एक लंबी सांस लेती, ओह बच गए, और फिर जल्दी से अपने रूम की तरफ चली जाती है। उधर यश मेघा के बारे में सोच रहा था। वो अपने एक हाथ से ही गाड़ी चला रहा था और उसके दूसरे हाथ की उंगलियां उसके होठों पर घूम रही थी। यश बहुत खुश था और जो वो मेघा से कहकर आया था उसे सोच सोच कर मुस्कुरा रहा था। यश खुद से, हम भी देखते हैं आप कैसे हमें और इस जॉब छोड़ती हैं। यश यही सब सोचते हुए घर पहुंच गया। वो खुशी से अपनी गाड़ी की चाबी घूमता हुआ घर के अंदर चला गया। फ्लैशबैक खत्म। यश अपने कंधे को दबाते हुए, पर कुछ भी आज के बाद अब वो हमारे सामने कभी पहलवानी नहीं दिखाएगी और ना ही हमें छोड़कर जाएगी। अब आप सिर्फ और सिर्फ यश राजपूत की है, हमारी जंगली शेरनी। ये बोल यश वहीं पड़े सोफे पर धड़ाम से पसरे गया और कुशन को अपने सीने से लगा लेट गया और थके होने की वजह से वो जल्दी ही सो भी गया। दोपहर कर लगभग एक बजे बजे दर्श की आंख खुली। उसने उठकर अपने आसपास देखा, तारा वहां पर नहीं थी। वो तारा को आवाज देकर बुलाता है, तारा तारा, पर तारा होती तो आवाज देती ना। जब उसे कोई आवाज नहीं मिली तो वो वापस से तकिए को हक कर सो गया। उधर विक्की के रूम में तारा रति को तैयार कर रस्मों की तैयारी करने के लिए बाहर चली गई थी, क्योंकि तब से रूम में तारा के होने की वजह से विक्की तैयार नहीं हो पाया था, इसलिए तारा के जाने के बाद वो नहाने चला गया। लेकिन वो ये भूल गया कि अब रति भी उसके रूम में है। वो नहाकर रोज की तरह ही सिर्फ अपनी कमर पर एक टॉवल बांधकर बाहर आ गया, पर वो जैसे ही बाहर आया उसे रति वही सामने सोफे पर बैठी किताब पढ़ते हुए दिख गई। विक्की अकवर्ड होते हुए, सॉरी मुझे पता नहीं था कि आप रूम में हैं। रति विक्की को अभी भी ऐसे करता देख अपनी बुक को वहीं सोफे पर रख कबर की तरफ जाती है और विक्की लिए एक ड्रेस निकल कर लाती है और उसके बिल्कुल पास जाकर उसकी की गर्दन पर अपनी नाक रख एक लंबी सांस लेकर उससे कहती, नाइस खुशबू। और वो ड्रेस जिसे वो लाई थी विक्की पकड़ा कर रूम से बाहर चली जाती है। उसके ऐसा कहने की वजह से विक्की के कान लाल हो गए थे और उसके जाने के बाद विक्की मुस्कराता हुआ उसे पागल है बिल्कुल बोलता है और रति के दिए कपड़ों को पहनकर बाहर चला जाता है। स्टडी रूम, सारे आदमी लोग स्टडी रूम में थे। पंकज जी दर्श से, आपने क्या सोचा मैं दर्श?
किस बारे में छोटे पापा? दर्श अपनी फाइल पढ़ते हुए बिना उनकी तरफ देखे लापरवाही से बोला, नकुल के बारे में। दर्श उनकी तरफ बिना देखे ही इसमें सोचा क्या है, जब तक उनका मन है वो यहाँ रहना चाहते हैं तो रह सकते हैं, हमें ऐसा कोई एतराज नहीं है। पंकज जी को ये बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि दर्श इतनी आसानी से नकुल के यहाँ रहने को लेकर मान जाएगा। वो दर्श को समझते हुए, दर्श बेटा आप जानते हैं ना कि वेदिका नहीं। दर्श वेदिका का नाम सुन अपनी फाइल को बंद कर उनकी तरफ देखते हुए बोला, नहीं छोटे पापा, वेदिका आंटी यहाँ नहीं रह सकती। नकुल को अपने परिवार और अपनी माँ में से एक को चुनना होगा। अगर उन्हें अपने परिवार के साथ रहना है तो उन्हें अपनी माँ का साथ छोड़ना होगा। सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब एपिसोड 194 तारा की उदासी। जब दर्श ने ये कहा कि नकुल को अपनी माँ का साथ छोड़ना होगा, ये बात पंकज जी कहीं ना कहीं अच्छे से जानते थे कि दर्श वेदिका को यहाँ आसपास फाटकने भी नहीं देगा। पर बेटा वेदिका इसे लेकर बहुत बवाल करेगी, वो तो वैसे भी आपकी इमेज खराब करने की ताक में रहती है और आप नकुल को यहाँ रखकर उन्हें ये मौका खुद दे रहे हैं। छोटे पापा, हम दर्श राजपूत हैं और इस पूरे स्टेट में किसी में भी इतनी हिम्मत नहीं है जो हमारे खिलाफ जाए। पर बेटा आप चिंता मत करिए छोटे पापा, हम सब संभाल लेंगे, आप जाइए जाकर आराम कीजिए। यस जाओ छोटे पापा को उनके रूम में छोड़कर आओ। जी भाई। यस ये बोल पंकज जी तरफ मुड़ते हुए, चलिए प पा। पंकज जी आज इतने सालों बड़ी यस के मुंह से अपने लिए वापस पापा शब्द सुन बहुत खुश हो गए। वो फिर बिना और कुछ कहे चुपचाप यस के साथ चले गए। उनके जाते ही दर्श गोपाल जी से बोला, पापा आप भी आराम कर लीजिए, आप भी तो पूरी रात से सोए नहीं हैं। नहीं बेटा, हम तो आपको ये बात ने आए थे कि हम शाम को घर के लिए निकलेंगे, आप इतने बिजी होते हैं तो अगर हम आपको बिना बताए निकल जाते तो अच्छा नहीं लगता। क्या जरूरत है जाने की, यहीं रहिए ना, तारा के पास उन्हें अच्छा लगेगा। नहीं बेटा, हमें जाना होगा, पिछले कई दिनों से हम कॉलेज नहीं गए हैं, वहाँ भी बहुत सारा काम पेंडिंग हो गया होगा और घर भी तो देखना है। पापा आप एक काम क्यों नहीं करते, आप रिटायरमेंट क्यों नहीं ले लेते और आप और माँ यही रहिए छोटी माँ और छोटे पापा के साथ। वैसे भी अब आपके आराम करने के दिन हैं और माँ भी अकेली परेशान हो जाती होगी। Thank you हमारे बारे में इतना सोचने के लिए, पर बेटा माँ बाप बेटी के घर में नहीं रहा करते। पर पापा नहीं बेटा, आपने हमारे बारे में इतना सोचा, हमें माँ बाप का दर्जा दिया, हमारी बेटी को इतने प्यार से रखते हैं आप, हमारे लिए यही काफ़ी है। उनके इतना कहने पर दर्श उनकी बात मान गया और उनसे बोला, ठीक है जैसी आपकी मर्जी, हम फोर्स नहीं करेंगे, पर कोई भी प्रॉब्लम हो सबसे पहले हमें बताइएगा।
गोपाल जी दर्श के मान जाने के बाद वही खड़े बिक्की के पास आए और अपनी जेब से एक लाला रंग का छोटा सा बॉक्स निकलकर उसे देते हुए बोले, बिक्की बेटा ये आपके लिए।
विक्की उस बॉक्स की तरफ देखते हुए, या ये क्यों, मतलब इसकी क्या जरूरत है? ये तोहफा है आपकी शादी का, पर आपने इतनी तकलीफ क्यों की, इसकी जरूरत क्या है? जरूरत है, आपके बड़े भाई ने हमें अपना पिता माना है, जिस हिसाब से आप भी हमारे बेटे हुए और हमारे घर में रिवाज है कि पिता अपने बेटे को उसकी शादी के दिन तोहफा देता है और ये एक लॉकेट है जो हमें हमारे पिता ने हमारी शादी के दिन दिया था। उन्होंने हमें इसके साथ एक रिंग भी दी थी, वो हमने आपको नहीं दी है क्योंकि वो हमने आपके बड़े भाई और हमारे बड़े बेटे यानी राधे के लिए रख ली है, हम वो उनकी शादी के दिन उन्हें देंगे। गोपाल जी की बात सुन बिक्की इमोशनल हो गया, पर फिर भी उसने अपनी नज़र उठाकर दर्श की तरफ देखा। दर्श ने इशारे से उसे वो तोहफा ले लेने को बोला तो बिक्की ने उसे अपने पास रख चुककर गोपाल जी के पैर छुए और उन्हें thank you बोला। वैसे उसका दिल तो अभी उन्हें गले लगाकर रोने को कर रहा था, पर वो ठहरा बिक्की। गोपाल जी बिक्की को तोहफा देकर उन्हें अपना ध्यान रखने का बोल वहां से चले गए। अब वहां सिर्फ बिक्की और दर्श रह गए थे। दर्श बिक्की से, विक्की नजर रखो नकुल और वेदिका पर, हमें उनके सांस लेने की भी खबर होनी चाहिए, दर्श कुछ सोचते हुए बोला। विक्की दर्श की बात सुन सिर हाँ में हिलाता, लेकिन उसके दिल में एक सवाल था, इसलिए वो दर्श से बोला, आपने नकुल को यहाँ रहने की परमिशन क्यों दी, जबकि आप ये अच्छे से जानते हैं कि वो कैसे हैं और कितना बड़ा खतरा वो बन सकते हैं सबके लिए, सबसे ज्यादा भाभी के लिए। हम ये जानते हैं और इसलिए हमने उन्हें यहाँ रखा है क्योंकि अब हम इस लड़ाई को ख़त्म कर देना चाहते हैं, इसलिए तो आपसे बोला उनकी हर सांस पर नज़र रखो, अगर वो सच में बदल गए हैं तो कोई बात नहीं, और अगर वो फिर से अपनी माँ के साथ मिलकर कोई नया षड्यंत्र कर रहे हैं तो इस बार उन्हें सीधे मौत मिलेगी, वो भी हमारे हाथों से। दर्श की बात सुन बिक्की समझ गया कि इस बार दर्श उन्हें डबल क्रॉस करेगा। दर्श फिर से बिक्की से बोला, बिक्की जाओ आप भी जाकर आराम कर लो क्योंकि हमें कल सुबह एक मीटिंग के लिए जल्दी ऑफिस जाना है, और हाँ जब नकुल जग जाए तब हम सबसे पहले उनसे मिलना चाहते हैं, ठीक है?
ठीक, मैं उन्हें सबसे पहले आपके पास ही लाऊंगा। हम ठीक है, अब जाओ आराम करो जाकर। विक्की उसकी बात सुन बाहर गया। उसने दो बॉडीगार्ड को नकुल पर नजर रखने को बोला और उसे होश आते ही सबसे पहले उसे बुलाकर लाने को बोल वो वहां से अपने रूम की तरफ चला गया और वो दोनों बॉडीगार्ड उसकी बात मान यश के रूम के आसपास जाकर देखने लगे, पर वो अभी भी सो ही रहा था। शाम का वक्त, तारा के मम्मी पापा अपने घर चले गए थे। उनके जाने से तारा थोड़ी उदास हो गई क्योंकि वो इतने दिनों से उसके पास रह रहे थे तो उसे बहुत अच्छा लग रहा था। वो ऐसे ही उदास चेहरे के साथ दर्श के कपड़े ठीक कर रही थी। तभी दर्श उसे पीछे से हक करते हुए, क्या हो रहा है हमारी जान? पर तारा ने उसकी किसी बात का जवाब नहीं दिया। दर्श उसको कंधों से पकड़ अपनी तरफ घूमकर, तारा क्या हुआ, आप कहाँ खोई हैं?
तारा अपनी आंखों के कोनों से आंसू साफ कर कुछ नहीं, बस मम्मी पापा के बारे सोच रहे थे, उनके जाने से घर सुना सुना लगने लगा है। वो दर्श को गले लगाकर अभी तो मम्मी पापा के जाने पर हमें इतना बुरा लग रहा, कल को छोटे मम्मी पापा भी पुराने घर चले जाएंगे और फिर चार पाँच महीनों में रति का बच्चा भी इस दुनिया में आ जाएगा, फिर वो भी चली जाएगी बिक्की के साथ उनके घर, और ऊपर से आप भी पूरा दिन ऑफिस में रहते हैं, मैं अकेली रह जाया करूंगी इस इतने बड़े घर में। हम तो इसमें किया भी क्या जा सकता है। दर्श एक लंबी सांस भर उसे कसकर गले लगाते हुए बोला, तारा जल्दी से एक काम कर सकते। दर्श उसे देखते हुए, क्या आप ना यस की शादी करा दीजिए, फिर मैं और मैं मतलब मेरी देवरानी मेरे साथ रहा करेगी तो मुझे अकेला फील नहीं होगा। हम तो सीधा सीधा कहिए ना कि आपको अब यस की शादी करवानी है। दर्श समझ तो गया था कि तारा अभी मेघा का नाम लेने वाली थी, पर फिर भी वो बोला, नहीं हम बहुत थक गए हैं, पहले हमारी शादी फिर रति की शादी और आप अब यस की शादी की बात कर रही हैं। हम पिछले पंद्रह दिनों से ठीक से ऑफिस नहीं गए हैं, एक भी मीटिंग नहीं की है, डिज़ाइन नहीं देखे हैं, ऐसे ही चलता रहा तो कुछ ही महीनों में हमारे सारे स्टोरों में ताला पड़ जाएगा, इसलिए अभी सिर्फ काम बस और सिर्फ आप कह रही हैं। यस ने तो हमसे कहा नहीं कि उन्हें कोई लड़की पसंद है या कोई लड़की उन्हें प्यार करती है, हम ऐसे किसी भी लड़की की ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर सकते। यस से शादी करा कर पता है ना उनमें अभी कितना बचपना है। एपिसोड 195 अपनी माँ को छोड़ना होगा। दर्श ने तारा की बात से साफ इनकार कर दिया कि वो अभी उसकी शादी नहीं करवाएगा, तो तारा को ये सुन गुस्सा आ गया। वो उसके पैर पर जोर से लात मारती हुई बोली, आ आप ना एक नंबर के अकरू इंसान है, जाइए, मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी। दर्श अपना पैर सहलाते हुए, आह तारा हमें लग गई, क्या करती है आप, हम पति है आपके, हाँ तो मैं क्या करूँ, ये बोला। तारा उससे बस लड़ाई शुरू ही करने वाली थी कि किसी ने दरवाजे पर नोक किया। जब दर्श ने जल्दी दरवाजा खोला तो वहां विक्की था। विक्की दर्श से कहता है कि नकुल जाग गया है, तो दर्श उसे इशारा में आने का बोलता है। विक्की चुपचाप वहां से चला जाता है। दर्श वापस से रूम में आकर तारा से बोला, अभी लड़ाई खत्म नहीं हुई है, हमें कुछ काम है, हम वो करके आते हैं और इसकी सजा भी हम आपको वापस आकर देंगे। ये बोल अपना फोन उठाकर बाहर जाने लगा तो तारा भी उसके पीछे से बोली, आप भी ये बात भूलना मत कि हमारी लड़ाई अभी बाकी है, समझे। तारा अपने पैर पटकती हुई बोली। उधर यस के कमरे में नकुल जब उठा तो उसके सिर में दर्द था। वो अपना सिर पकड़ते हुए, आह ये दर्द, इतनी शराब पिएंगे तो सिर दर्द तो होगा ही, ये लीजिए इससे हैंगओवर उतर जाएगा। यस नकुल की तरफ एक गिलास बढ़ाते हुए बोला। नकुल उसे देख बोला, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? हम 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 नहीं, आप यहाँ क्या कर रहे हैं हमारे घर पर? यस उसके सवाल में सवाल करता हुआ बोला, हमारा घर मतलब? नकुल कंफ्यूज होते हुए बोला, मतलब ये कि आप इस वक्त जिस रूम और बिस्तर पर आप आधी रात से पड़े हैं वो हमारा है और ये घर हमारे बड़े भाई का है। हाँ तो क्या हो गया, वो हमारे भी बड़े भाई हैं। ओह अच्छा, कब से? यस नकुल को तना मारते हुए बोला, और वैसे एक हमें एक बात बताइए, आप अब क्या नया ड्रामा कर रहे हैं जिसकी वजह से आपको अपने परिवार पर बहुत प्यार आ रहा है?
ये तो हम भी जानना चाहते हैं, ये आपका ड्रामा है या आप सच में अपने परिवार के साथ रहना चाहते हैं? दर्श को यश के रूम में आया हुआ देख नकुल बिस्तर से उठकर खड़ा हो गया और यश चुप हो गया। दर्श चलकर यश के रूम में पड़े सोफे पर बैठ गया और फिर से नकुल की तरफ देखते हुए बोला बोला नकुल ये सब क्या है? आप क्यों यहाँ रहना चाहते हैं जबकि आप हमारे और आपकी माँ के बीच के मनमुटाव को अच्छे से जानते हैं?
जानते हैं, सब जानते हैं, ना तो माँ आपको पसंद करती है और नहीं आप माँ को, पर अब हम थक गए हैं इन सबसे, जबकि हम ये अच्छे से जानते हैं कि हम सिर्फ ये सब करने खुद को तकलीफ और खुद का ही नुकसान करते हैं। हमें बचपन से बहुत तकलीफ होती थी कि डैड हमें कभी अपना बेटा नहीं मानते। हमें तकलीफ होती है जब आप रति और यश का ख्याल रखते हैं और हमारा नहीं। हमें तकलीफ होती है कि रति और यश आपको भाई बुलाते हैं और हमें नहीं। हाँ मानते हैं कि हम मॉम की बातों में आकर गलत काम करते रहे हैं, लेकिन सिर्फ इसलिए कि शायद आप डैड सभी का ध्यान हम पर आ जाए, पर अब नहीं, अब हमसे नहीं सहा जाता। अब हमें भी आप लोगों के साथ रहना है, आप लोगों के साथ ही नहीं, हमें हमारे पूरे परिवार के साथ रहना है। हमें अकेले सिर्फ शराब के सहारे जिंदगी नहीं जीनी।
उसकी सारी बात सुन दर्श बोला, पर हम आप पर कैसे भरोसा करें कि आप सच में बदल गए हैं और ये आपका और आपकी माँ का कोई प्लान नहीं है, जबकि कुछ ही महीनों पहले आपने खुद हमें जान से मारने की कोशिश की थी, पर गलती से उस दिन तारा हमारी गाड़ी में थी, इसलिए हम तो कुछ नहीं हुआ, पर तारा मारते मारते बची थी। और यही नहीं, आपने सब कुछ जानते हुए भी कि तारा हमें पसंद हमारी पत्नी है, उनसे शादी करने के लिए हाँ बोली। और आप अभी यश की ही बात ले लीजिए, कुछ दिन पहले कुछ गुंडों ने इन्हें जान से मारने के लिए इन पर हमला किया, जब हमने पता लगाया तो उसमें भी आपकी माँ शामिल थी। तो इतना सब होने के बाद आप ही बताइए, हम आप पर कैसे भरोसा करें हमारे परिवार को लेकर? हमें नहीं पता कि हम आपको कैसे भरोसा दिलाएं कि हम सच बदल गए हैं। हम इस बात इनकार नहीं कर रहे हैं कि हमने आप पर हमला करवाया, पर हम उस दिन बहुत गुस्से में थे क्योंकि हमें पता चला था कि रति ने अपने हाथ की नस काट ली है और वो कई दिन हॉस्पिटल में थी, तो हमें उनकी चिंता हुई और हमें उन्हें जल्द से जल्द देखना चाहते थे, इसलिए हम उनके हॉस्टल गए, पर वो हमें वहाँ नहीं मिली। तो हमने पता लगवाया कि वो कहाँ है, तो वो उस दिन यश के अपार्टमेंट पर थी। हम वहाँ गए, पर वहाँ इन दोनों ने हमारी बहुत इंसल्ट की और यश ने हमें अपने घर से निकाल दिया। जब हमें इनसे कहा कि हम भी तो तुम्हारे भाई, तो इन्होंने हमें अपना भाई मानने से साफ इनकार कर दिया और कहा कि हमारे तो एक ही भाई है और वो है दर्श भाई, इसलिए हमने आपको मरने की कोशिश की ताकि हम इनके भाई बन सके, पर आपको ये बात हमारी माननी होगी कि हमने कभी भी इन दोनों को नुकसान पहुंचने के बारे में सोचा भी नहीं है। नकुल के कहने पर दर्श ने यश की तरफ देखा तो यश ने अपना सिर नीचे झुका लिया। इससे दर्श समझ गया कि नकुल ये बात तो सही बोल रहा। ठीक है, आप यहाँ हमारे साथ रह सकते हैं हमारे परिवार का हिस्सा बनकर, पर हमारी एक शर्त है।
शर्त? कैसी शर्त? दर्श नकुल के चेहरे को गौर से देखते हुए। शर्त ये है कि आपको अकेले ही रहना होगा, मतलब आपकी माँ यहाँ हमारे साथ नहीं रह सकती। वो यहाँ रहना तो दूर आपसे कभी मिलने भी नहीं आएगी। उनके साथ हमारे बॉडीगार्ड वैसे ही बर्ताव करेंगे जैसे अभी करते हैं। हाँ, अगर आपको उनसे मिलना है तो हमारे बॉडीगार्ड आपके साथ जाएंगे और वापस आपको घर लेकर भी आएंगे। यस की तरह आप भी कहीं भी अकेले नहीं जा पाया करेंगे। आप सुबह रोज यस और हमारे साथ ऑफिस जाया करेंगे। और हाँ, एक सबसे इम्पोर्टेंट बात, आप यहाँ शराब नहीं पी सकते। और अगर हमें पता चला कि आप फिर कुछ गड़बड़ करने वाले हैं तो इस बार हम आपको सिएटल या और कहीं नहीं भेजेंगे, बल्कि वहाँ भेजेंगे जहाँ से आप कभी लौट नहीं पाओगे। अगर ये सब आपको मंजूर है तो आपका कमरा यस के कमरे के बराबर में है, आप जाकर आराम कर सकते हैं। हम कुछ लोगों को भेज पुराने घर से आपका सामान मांगा देंगे। और हाँ, उससे पहले ज़रा नहा लो, बदबू आ रही शराब की। यस, आप इनके लिए तब तक खाने को कुछ ले आओ, हम चलते। चलो बिक्की। नकुल दर्श की इतनी डायरेक्ट बात सुन हल्का सा मुस्कुराया। यस उसे मुस्कराते देख बोला, आप हंस क्यों रहे हैं? कुछ नहीं, हम बस सोच रहे थे कि दर्श भाई के बारे लोग जो बातें करते हैं वो सही है। मतलब यस अपनी भौहें चढ़ाते हुए बोला, हमारा मतलब है कि भाई के बारे में सब लोग ये बोलते हैं कि दर्श राजपूत किसी की नहीं सुनते, वो सिर्फ फैसला सुनते हैं। आज उनका ये फैसला सुन हमें उन बातों पर यकीन हो गया। तो इसमें हंसने वाली कौन सी बात है? हंस हम इसलिए रहे हैं कि भाई ने शर्त रखी, लेकिन हमारी मर्जी तो सुनी ही नहीं कि शर्त हमें मंजूर है या नहीं। दोस्तों तुम लोग कमेंट करके बताओ स्टोरी कैसी है, तभी तो मैं अगला एपिसोड आएगा। प्लीज़ दोस्तों तुम लोग कहानी सुन लेते हो लेकिन सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, फॉलो नहीं करते, प्लीज़ करो। कहानी और भी मज़ेदार है, सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब।